हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने प्यारे से YouTube channel Mohit Pandey classes पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इन दिनों हम लोग पढ़ रहे हैं त्रिकोणमिति, इंग्लिश में बोलते हैं trigonometry. तो इसके लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने त्रिकोणमिति के बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन किए थे, जिस और मैंने आप लोग को बताया था कि हम इन दिनों जो त्रिकोणमिति पढ़ रहे हैं ये किसी विशेष क्लास को नहीं पढ़ा रहे हैं। जैसे अगर कहा जाए कि स्पेशली क्लास टेंथ के लिए वीडियो है तो नहीं, आप क्लास टेंथ में हो चाहे इलेवेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। अगर आपके सिलेबस में मैथ के चैप्टर, मैथ में आपका चैप्टर त्रिकोणमिति trigonometry है तो आप लोग त्रिकोणमिति बहुत ही अच्छे तरीके से सीख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको त्रिकोणमिति के तरह से शुरू किया गया है पढ़ाना, ठीक, और एक एक पॉइंट बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर करवाया जा रहा है। जितने भी फॉर्मूले हैं त्रिकोणमिति में सभी के सभी फार्मूले आपको करवाए जाते हैं। उसे, उसके बाद में उससे संबंधित बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने पेश होता है भैया, गर्मा गर्म, ठीक। तो चलिए लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने तो, क्वेश्चन नंबर एट तक पढ़ा था और आज हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करने वाले हैं, ठीक है। अगर पहली बार आए टपके हुए भैया इस वीडियो में तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाओ पहले और जितना वीडियो अपलोड भा है सब भैया देख डालो तो बड़ा मजा आए भैया। चलो, लेकिन अगर नहीं देखो तो कोनो दिक्कत नहीं है भैया, अगर फार्मूला आपका याद है त्रिकोणमिति के छोट मोट नन्हा मुन्ना वाला तो काम आपका हो ही जाए, ठीक। चलो सॉल्यूशन की बात करते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, नजरों के सामने भैया। चलो इधर, हेलो मिस्टर, आपका क्वेश्चन है under root one minus sine theta upon one plus sine theta equal to sec theta minus tan theta. ये हमें सिद्ध करना है, प्रूव करना है। भैया प्रूव करने वाले क्वेश्चन बड़े मजेदार होते हैं क्योंकि उसमें खासियत ये होती है कि आंसर उसमें पहले से ही हमें पता रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं, बहुत ही ध्यान से समझिएगा। और त्रिकोणमिति की खासियत ये है भैया कि इसमें कोई विशेष रूल नहीं है कि हाँ बस जैसे तीन उन्नीस छा तो छा भैया हुआ था, ये नहीं। त्रिकोणमिति के एक क्वेश्चन को आप अनेकों तरीके से सॉल्व कर सकते हो। त्रिकोणमिति आपको सीख तभी बढ़िया समझ में आएगी, सीख पाओगे आप जब आप ढेर सारे क्वेश्चनों को प्रैक्टिस करोगे। चलिए शुरू करते हैं। लिखा हुआ है आपका one minus sine theta upon में वन प्लस साइन थीटा। अब हम सबसे पहले स्टेप में करेंगे क्या, परिमेयकरण नाम आप लोग ने सुना होगा, क्लास नाइन्थ में परिमेयकरण करेंगे, ठीक। जैसे अपॉन में क्या है वन प्लस साइन थीटा, तो इसका हम परिमेयकरण करेंगे। अब परिमेयकरण किया क्या जा, कैसे जाता है, देखो जैसे अपॉन में वन प्लस साइन थीटा है, इसका हमें परिमेयकरण अगर करना है तो देखो प्लस का साइन है, माइनस का साइन कर दो और उसी से ऊपर और उसी से नीचे आप मल्टीप्लाई कर दो, गुणा कर दो, ठीक। अब देखो ये आपका अपॉन में वन प्लस साइन थीटा है, अब हम ऊपर वन माइनस साइन थीटा से और नीचे वन माइनस साइन थीटा से हम करेंगे मल्टीप्लाई, यही है आपका परिमेयकरण। यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर है, कुछ नहीं किया। ये क्वेश्चन आपका दे रखा था, ये आपके सामने लिखा हुआ है, और हमने क्या किया, जो इस क्वेश्चन में जो आपका हर था वन प्लस साइन थीटा, इसी से क्या किया, वन माइनस साइन थीटा से ऊपर माइन और उसी से नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, इसी को कहते हैं परिमेयकरण। ठीक, अब देखो इसके सामने भैया खेला आपके सामने है, बड़ा मजा आने वाला है भैया। देखो अब ऊपर देखो, अब आप फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई सीखे हो बचपन में, जब तीन में थे, चार में थे, दूध पीते थे ना निप्पल से, तब आप लोग को बताया गया था कि देखो भैया फ्रैक्शन क्या होता है मल्टीप्लाई का। जैसे आपका लिखा था three upon two into five upon nine, इसको कैसे करते हैं, नीचे का नीचे से और ऊपर का ऊपर से गुणा कर दिया जाता है। जैसे थ्री फाइव जा फिफ्टीन लिख दिया जाएगा और टू नाइन जा एटीन, यही है आपका भिन्न का गुणा। वही काम यहाँ पर करना है, ऊपर वाले का ऊपर वाले से, नीचे वाले का नीचे वाले से गुणा कर देना है। तो देखो ऊपर क्या है आपका वन माइनस साइन थीटा और यहाँ वन माइनस साइन थीटा, दोनों एक ही मेयर हैं भैया। अब एक ही मेयर है, जैसे आपको x इंटू यक्स लिखा रहता था तो इसको क्या लिखते हो, x into x, x square. आपको अगर x into x into x तो आप इसको वन टू थ्री टाइम्स है तो यक्स लिखकर ऊपर थ्री लिख देते थे यक्स क्यूब। ठीक, तो वही काम यहाँ one minus sine theta one minus sine theta का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या करेंगे हम लोग लिखेंगे वन माइनस साइन थीटा, और कितनी बार यही चीज है, आपस में दो बार मल्टीप्लाई करना है तो पावर में आप दो लिख दो, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए भैया दिक्कत। अब नीचे देखो, नीचे आपको क्या दिख रहा है, one plus sine theta one minus sine theta. अब ये दोनों भी सेम है, लेकिन नहीं सर सेम नहीं है, इनका जो चिन्ह है वो गड़बड़ काम कर दे रहा है भैया, वही सब चौपट कर दे रहा है खेला। तो करेंगे क्या, देखो हम लोग जानते हैं एक फार्मूला हम लोगों ने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था, A square minus B square equals to A minus B और ए प्लस बी। देखो A square minus B square equals to A minus B, दूसरे वाले ब्रैकेट में ए प्लस बी, ये फार्मूला आप लोग जानते हैं। तो देखो है क्या, one plus sine theta one minus sine theta, दोनों सेम है, बस दिक्कत कहाँ, ये प्लस है ये माइनस है, तो ये फार्मूला लिखा हुआ है किसी का, किसका, A square minus B square का। अगर आप इसको मान लो ए वन को अगर आप मान लो ए और साइन थीटा को मान लो बी, तो ये भी ए और ये भी बी। ठीक, अब A plus B A minus B, तो इसको क्या लिख सकते हो, A square minus B square. A square मतलब वन का स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर मतलब साइन थीटा का होल स्क्वायर। यहां तक कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए भैया। अब देखो, अब आप लोग देखेंगे लिखा हुआ है आपके सामने, One minus sine theta का होल स्क्वायर अपॉन में वन का स्क्वायर क्या होता है, वन ही होता है, माइनस अब साइन थीटा का होल स्क्वायर आप इसको ऐसे लिख सकते हो साइन स्क्वायर थीटा। यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ पर आप देखेंगे under root one minus sine theta का होल स्क्वायर, और अब आप मुझे एक फार्मूला बताइए कि one minus sine square theta equals to क्या होता है। तो एक फार्मूला हम लोगों ने जब सर्वसमिका पढ़ा था तब हम लोगों ने किया था sine square theta plus cos square theta is equals to one. तो वहां से अगर आप फार्मूला निकालोगे one minus sine square theta का तो क्या आएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक, एक स्पेशली वीडियो मैंने बनाया था त्रिकोणमिति के सभी सूत्र एक ही वीडियो में, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर पता है तो भैया बधाई हो, नहीं पता है तो भैया आप जानो, आपका काम जाने। तो one minus sine square theta की जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा। यहाँ तक चमका। अब आगे देखो भैया, आगे और चमकने वाला है, चलिए देखिए आगे, under root one minus sine square, one minus sine theta. अब देखो वन माइनस साइन थीटा, इसकी भी पावर में आपको क्या दिख रहा है, टू, और कॉस स्क्वायर है मतलब इसके भी पावर में टू, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं one minus sine theta upon cos theta, और दोनों की पावर क्या है, सेम है, स्क्वायर स्क्वायर, तो हम क्या करेंगे, एक साथ लगा देंगे पावर। यहां तक कोई दिक्कत, ध्यान से समझिएगा। अब देखो जो स्क्वायर होता है ना पावर में टू, वो अंडर रूट को भैया बर्बाद कर देता है। इन दोनों का छत्तीस का आंकड़ा है कि अगर अंडर रूट कहीं दिखा तो भैया ये जो टू है ना ये इनको खत्म कर देंगे। ठीक, तो स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल किया नहीं जाता है, हो जाता है। ठीक, तो यहां से स्क्वायर हट जाएगा, अंडर रूट हट जाएगा, बचेगा क्या, वन माइनस साइन थीटा और अपॉन में कॉस थीटा। यहां तक क्लियर है। अब देखो अलग अलग कर लेते हैं, वन, अब कॉस थीटा इसके भी अपॉन में दे दो, cos theta minus sine theta और इसके भी अपॉन में कॉस थीटा। अब आप मुझे ये बताइए कि वन अपॉन कॉस थीटा को आप क्या लिख सकते हो, इसको हम लिख सकते हैं सेक थीटा। ठीक, और माइनस लगा है sine theta upon cos theta, formula किसका होता है सर, ये टेन थीटा का होता है। ये आपका हो गया प्रूफ, क्वेश्चन नंबर आपका भैया नाइन यहीं पे समाप्त हुआ। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका खत्म हुआ, कितना आसान था। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर हम एक नेक्स्ट वीडियो का बात करेंगे। अगर इसमें कोई डाउट होगा तो वीडियो को थोड़ा सा बैक कीजिएगा, एक एक पॉइंट पे मैंने चिल्ला चिल्ला के बताया है। फिर से देखिएगा, हंड्रेड नहीं वन हंड्रेड टेन परसेंट है कि आपका डाउट क्लियर जरूर होगा। फिर से मुझे बताने की कोई जरूरत ही नहीं है यार। चलो इसका स्क्रीनशॉट लो भैया, तब हम मिलेंगे एक नई क्वेश्चन में। ले लिया, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है sine theta minus cos theta plus one upon sine theta plus cos theta minus one equal to sec theta plus tan theta. सिद्ध कीजिए, प्रूव करना है। आंसर तो पहले से पता है भैया कि आंसर क्या आएगा सॉल्व करने पे, sec theta plus tan theta. ठीक, चलिए अब शुरू करते हैं भैया अपने क्वेश्चन को हम बर्बाद करना। सॉल्यूशन, अब देखो यहाँ पर हम करेंगे क्या, देखो आंसर हमें लाना है सेक, सेक और टेन में, मतलब हमें इसमें किसको गायब करना है, साइन और कॉस को हटाना है और सेक और टेन को लाना है। तो करेंगे क्या, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर बस एक ही पॉइंट इसमें समझना है आपको, अंश व हर में कॉस थीटा से भाग देने पर। अंश आपका क्या है, sine theta minus cos theta plus one, और हर क्या है, sine theta plus cos theta minus one, ये है आपका हर। ठीक, अब जितने भी इसमें देखो जैसे साइन थीटा है, कॉस थीटा और प्लस वन, सब में क्या करेंगे, सबके अपान में कॉस थीटा लिख देंगे, वही हो गया भाग। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं, उससे हमें मिलेगा क्या, देखो हमें आंसर लाना है टेन में, तो देखो जब साइन में कॉस का भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, sine theta upon cos theta, वो होता है टेन के बराबर। तो इसीलिए तो हम कॉस से भाग दे रहे हैं, उद्देश्य हमारा यही है कि जैसे साइन में कॉस का भाग देंगे तो बन जाएगा टेन, और टेन में हमें लाना है आंसर, और जैसे कॉस में कॉस का जब भाग देंगे तो ये कट जाएगा, बचेगा वन, और जब वन में कॉस का भाग देंगे तो one upon cos theta sec theta के बराबर होता है। इस तरीके से आप सोच सकते हो कि हम क्या करें इसमें, तो इसीलिए हम कॉस से भाग दे रहे हैं। अगर साइन से भाग देते तो क्या होता, आपके मन में आएगा सर आप कॉस से भाग दे रहे हो साइन से क्यों नहीं, तो साइन से इसलिए नहीं दे रहे हैं कि साइन से साइन में भाग देते तो कैंसिल होके वन आता, और कॉस में साइन से भाग देते तो cos theta upon sine theta जो कि कॉट के बराबर होता, और आंसर तो हमें टेन में लाना है, इसलिए साइन से नहीं भाग दे रहे हैं। क्लियर हुआ कॉस से क्यों भाग दे रहे हैं। अब आगे चलिए देते हैं भैया, साइन थीटा इसमें भाग किससे देंगे, कॉस थीटा से। ध्यान से समझिएगा भैया, ध्यान हटी दुर्घटना घटी। कॉस थीटा इसके भी अपान में क्या रहेगा, कॉस थीटा प्लस इसमें भी किसका भाग देंगे, कॉस थीटा का। अब पूरे बड़ा सा अपान लगाएंगे, फिर नीचे वाला, अब अंश में सब, अंश में जितने भी थे सब में हमने कॉस से भाग दे दिया, अब हर में भी हम कॉस से ही भाग देंगे। है हमारा क्या, साइन थीटा, इसमें भाग देंगे किससे, कॉस थीटा से। फिर क्या लिखा है, प्लस कॉस थीटा, इसमें भी भाग देंगे कॉस थीटा से, माइनस वन अपॉन इसमें भाग देंगे कॉस थीटा से। क्लियर है।
आगे देखिए क्या होने वाला है भैया। अब देखो sine theta upon cos theta किसके बराबर होता है सर? ये टेन थीटा के बराबर होता है सर। क्वेश्चन आप लोग इसका फॉर्मूला तो किए ही हैं, एक स्पेशल वीडियो बना था केवल फॉर्मूले का ही। अब ये cos theta cos theta cancel होके आ गया क्या, वन, और plus one upon cos theta बराबर होता है किसके, सेक थीटा के। ये भैया जानते हैं बच्चे बच्चे। Sine theta upon cos theta किसके बराबर होता है, टेन थीटा के, टेन थीटा हो गया, प्लस ये कैंसिल हो गया, cos theta cos theta one आ गया, minus one upon cos theta sec theta हो गया। यहाँ तक कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए भैया। अब देखो हमें लाना क्या है भैया, हमें sec theta plus tan theta लाना है। अब यहाँ से क्या होगा भैया, टेन थीटा सेक थीटा, इसको करो क्या, हम्म, हाँ ठीक है, सेक थीटा और टेन थीटा को आप लिख लो सही से। अभी देखना होगा क्या, सेक और टेन, तो सेक को पहले लिखो, sec theta plus tan theta और माइनस वन, ठीक, इसको सही से लिख लेते हैं, कारण क्या है अभी आपको पता चलेगा। सेक थीटा यहाँ पे रहने दो, इसको ऐसे ऐसे रहने दो भैया, इसको नीचे वाले को कुछ मत करो। टेन थीटा मर्जी तो सेक को पहले लिख लो, सेक थीटा और प्लस वन, इसको ब्रैकेट में कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखो ऊपर sec theta plus tan theta minus one और अपॉन में sec theta minus tan theta, sorry tan theta minus sec theta plus one. अब हमें लाना है answer sec theta plus tan theta, मतलब इतना हमें लाना है वन और ये नीचे वाला सब गायब हो जाए तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो हमारा उद्देश्य यही है कि कैसे अब आगे इसको वन को कैसे गायब करें। तो देखो भैया, जाने चाहा जिसे मैंने चाहा जिसे उसने चाहा किसी और को, sec theta plus tan theta minus, अब देखो वन को आप क्या लिख सकते हो, वन को हम लिख सकते हैं sec square theta minus tan square theta. क्यों हम sec square theta minus tan square theta क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमें आंसर सेक और टेन के फॉर्म में लाना है, इसलिए सर आप आपके मन में आता ना कि sir sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, ये भी तो आप लिख सकते हो। जी बिल्कुल लिख सकते हैं, लेकिन हमें आंसर लाना है सेक और टेन के फॉर्म में, इसलिए हम वन की जगह sec square theta minus tan square theta use में ले रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेक स्क्वायर थीटा माइनस में टेन स्क्वायर थीटा, और पूरे के अपॉन में क्या चल रहा है आपका, जो है वो है क्या है, टेन थीटा और माइनस सेक थीटा और प्लस में वन। यहां तक क्लियर है। अब देखो, अब ये आपका कोई फार्मूला दिख रहा है sir A square minus B square का, ठीक है, हाँ हाँ लिख लो फार्मूला, फार्मूला भैया लिख लो, तो ये आपका सेक थीटा प्लस में टेन थीटा माइनस में, अब ये आपका फार्मूला देखो कैसे बनेगा। अगर आप सेक थीटा को क्या मान लो ए, ये आपका अगर इसको मान लो ए और इसको मान लो बी, तो सेक थीटा मतलब सेक थीटा को हमने माना ए, तो ए स्क्वायर और टेन थीटा को माना बी, तो B square, A square minus B square होता क्या है, पहले ब्रैकेट में ए माइनस बी, दूसरे ब्रैकेट में A plus B. A minus B पहले ब्रैकेट में ए क्या माना हमने, क्या माना सेक थीटा, तो sec theta minus B, B किसको माना हमने टेन थीटा को, तो माइनस टेन थीटा, ठीक है। अब देखो, अब दूसरे ब्रैकेट में इसी को प्लस के साथ में लिख देंगे, सेक थीटा प्लस में टेन थीटा। आपको दिख तो रहा है, एक मिनट भैया मैं चेक कर लूँ, नहीं तो भैया लिखना सब बर्बाद हो जाएगा। ठीक है भैया दिख रहा है, और गर्मी बहुत ही भैया, हमारी तो हालत ख़राब ही भाई। अपॉन में tan theta minus sec theta plus one. अब ध्यान दो, ऊपर से कुछ कॉमन हो रहा है, क्या कॉमन हो रहा है सर? ऊपर से आपका कॉमन हो रहा है, अगर इसको भी आप ब्रैकेट में कर लो तो ज़्यादा मज़ेदार हो जाए, इसको भी, इसको भी। देखो sec theta plus tan theta और sec theta plus tan theta दोनों जगह है, तो हम sec theta plus tan theta को ले लेंगे कॉमन। तो देखो हम कॉमन ले रहे हैं सेक थीटा प्लस में टेन थीटा को, ये हमने ले लिया कॉमन। अब यहाँ से जब कॉमन आ गया तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे वन बचा और ये माइनस, ठीक। अब ये तो कॉमन चला गया, अब केवल ये बचा क्या, सेक थीटा माइनस में टेन थीटा, ठीक है, ये आपका बचा हुआ है ऊपर। और पूरे के अपॉन में क्या चलेगा, जो आपका है क्या है, tan theta minus sec theta plus one, ठीक है, ये आपका अपॉन में बचा हुआ है। अब आप एक काम करिए, अब ध्यान दीजिए, यहाँ माइनस है, क्या है माइनस, माइनस के अंदर जब मल्टीप्लाई करोगे तो होगा क्या, ये माइनस सेक थीटा हो जाएगा और ये माइनस इसको प्लस कर देगा। अब आप ध्यान दीजिए अगर, तो ऊपर क्या लिखा हुआ है ब्रैकेट में, प्लस वन, नीचे ध्यान दो plus one, minus sec theta नीचे माइनस सेक थीटा, ऊपर प्लस टेन थीटा नीचे प्लस टेन थीटा, थोड़ा आगे पीछे है लेकिन है सेम ही, तो इसलिए ये और ये आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब बचा क्या, आपका बचा है यहाँ पे केवल सेक थीटा प्लस में टेन थीटा, ये आपका क्या है बराबर आर एच एस। यही तो हमें लाना था, sec theta plus tan theta. तो आपका इस तरीके से प्रूव हो गया क्वेश्चन। कितना मजेदार क्वेश्चन था, एक बार दो बार स्वयं कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बच्चे बहुत गलती करते हैं इस टाइप के क्वेश्चनों में, ठीक है। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम एक नेक्स्ट भी क्वेश्चन की बात करेंगे। ले लिया, चलिए भैया हो, गर्मी बहुत ज़्यादा है और टाइम हो गया है ज़्यादा, ठीक। तो आज हम केवल दो ही क्वेश्चन की बात करने वाले हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे। ये दो वीडियो देखिए, ये दो क्वेश्चन आप लोग देखिए, इन पर प्रैक्टिस कीजिएगा, फिर हम नेक्स्ट वीडियो में बढ़िया से बढ़िया क्वेश्चन आप लोग के सामने लाएंगे, ठीक है। कोई जल्दबाजी नहीं, बहुत प्यार से पढ़ेंगे, ओके। क्योंकि मैंने ठाना है ना त्रिकोणमिति को आपसे मोहब्बत करवाना है तो करवाना है। मेरे ऊपर अगर डिपेंड हो तो बहुत कोई सोचने समझने वाली बात नहीं, एकदम निधड़क रहो भैया। तो हम लोग अब मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।